नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ। दोस्तों, ये जो आज का वीडियो है वो आपका नोबेल प्राइज़ के ऊपर है। ओके, और ये आपको जो है मतलब अभी साल भर तक जो भी एग्ज़ाम होगा उसमें ये सब क्वेश्चन जो है आते रहेंगे इससे, तो आप लोग थोड़ा अच्छा से देख लीजिएगा क्योंकि हर तरह के इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि कितने आदमी को इस क्षेत्र में मिला है, आपको जो है ऑप्शन में तीन नाम दे देंगे जिनको मिला है और एक आपको जो है मतलब अदर नाम दे देंगे छांटने के लिए। तो आपको थोड़ा अच्छा से याद करना पड़ेगा। किसी किसी क्षेत्र में भी एक ही आदमी को मिला है, किसी क्षेत्र में दो आदमी को मिला है, किसी क्षेत्र में तीन आदमी को मिला है, और मैक्सिमम जो मिल सकता है नोबेल वो तीन ही आदमी को मिल सकता है। ओके, हाँ, तो इसमें आपको क्या होगा कि किसी किसी क्षेत्र में एक ही आदमी को मिला है तो वो तो एकदम अति आसान हो गया, तो उसमें आपको वो और उ-, उनका जो है देश याद कर लें कम से कम। ओके, जो तीन नाम हैं तो वो तो थोड़ा मेहनत तो लगेगा, लेकिन इसको जो है कन्फर्म ही कर लें याद, क्योंकि जो है चार ऑप्शन देंगे, तीन नाम ये देंगे और एक आपका अदर नाम दे देंगे छांटने के लिए। तो आपको जब तक ये तीन नाम कन्फर्म नहीं रहेगा याद तो फिर आप फंस जाइएगा। ओके, आप किसी भी तरह जैसे कि स्टार्टिंग का नाम याद कर लें या कुछ भी अपने तरीके से, आइए हम कुछ बताते हैं, कुछ कोशिश करते हैं कि आपको बता दें तो उसमें कुछ आपको जो है हेल्प हो सके। तो आइए आज का वीडियो स्टार्ट करें, और ये वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी दोस्तों ज़रूर कर लीजिएगा। और पहले वाला वीडियो यदि आप नहीं देखे हैं तो वो सब वीडियो जाके देखिए, आपको अच्छा भी लगेगा और एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल भी वीडियो है। ओके, तो आइए आज का वीडियो स्टार्ट करें। तो आपको मैक्सिमम जो है कितने आदमी को मिल सकता है? तीन आदमी को। ओके, और ये कितने क्षेत्र में मिलता है? छः क्षेत्र में। ओके, तो आइए हम लोग छः वो क्षेत्र का और अधिकतम मतलब जो है, मतलब नहीं है कि ऐसा नहीं है कि सब में मिला है तीन तीन आदमी को ही, किसी में एक आदमी को भी मिला है, किसी में दो को भी मिला है, किसी में तीन को भी मिला है। और ये तीन आदमी का और ये किस देश के हैं वो भी आता है। ओके, तो आप लोग मेहनत है थोड़ा सा, लेकिन आपको यदि जो है याद हो जाएगा तो आपका जो है नंबर ये जो है एक कंफर्म हो जाएगा। ओके, ये अधिकतर जो है छोड़ते भी हैं मतलब, लेकिन आप जो है इसको याद कर लीजिएगा तो आपका जो है ये नंबर जो है ना एक बोनस आ जाएगा। ओके, तो आइए देखते हैं, मेहनत कीजिए, मतलब जो है बिना मेहनत का तो कुछ मतलब होता भी नहीं है। ओके, मेहनत करिए, नौकरी तो आज ना कल लगेगी ही जाएगी का। आइए, देखें, पहला क्वेश्चन है कि साहित्य का नोबेल किनको मिला है, मतलब जो है इस साल का 21 का साहित्य का नोबेल विजेता कौन है लिटरेचर में। तो इनका नाम क्या है? अब्दुल रज्जाक गुरना, ये तंजानिया के हैं और अभी जो है रह कहाँ रहे हैं? ब्रिटेन में रह रहे हैं। तो आपका यदि नागरिक आएगा तो ब्रिटिश के नागरिक हैं, और ये किस देश के मूल निवासी हैं तो तंजानिया के। ओके, मतलब जो अधिकतर एग्जाम में मूल निवासी ही आता है और नहीं खाली मतलब ऐसे आए कि किस देश के नागरिक हैं तो ब्रिटिश, ब्रिटेन के, और नहीं तो ऐसे पूछे कि किस देश के मूल निवासी हैं तो तंजानिया के। ओके, कौन? अब्दुल रज्जाक गुरना, एक ही आदमी को मिला है। तो आपको आएगा कि साहित्य का नोबेल कितने व्यक्ति को मिला है इस साल 21 में, तो एक आदमी को ओनली। ओके, कौन है वो? अब्दुल रज्जाक गुरना, तंजानिया के, और अभी ब्रिटेन के हैं। ओके, नागरिक ब्रिटिश में रह रहे हैं। आगे देखें नंबर 2, ये तो हो गया एक क्षेत्र, दूसरा देखें क्षेत्र। अब ये है शांति का नोबेल, ओके, पीस का। तो ये आपको मिला है किनको? दमित्री मुरातो रूस के हैं, और मारिया रेसा ये फिलीपींस के हैं मूल निवासी, और अभी जो है रह कहाँ रहे हैं? अमेरिका में। तो आप इसको मतलब ऐसे भी कर सकते हैं यार, मतलब आदमी नहीं कहता है कि अरे शांत रहो शांत रहो, दम मारो दम, शांत रहो थोड़ा दम मारो, तो आप इसको याद कर सकते हैं दम मारो, दमित्री और मारिया। ओके, दम मारो दम, मतलब आप अपने तरीका से कुछ सेट कर लें। अब ये नहीं कि हम जो ये बता रहे हैं यही मतलब कन्फर्म है और इसके अलावा कुछ नहीं है। आप अपने तरीका से कुछ भी कर लें याद। ओके, दमित्री मारिया, ओके, मुरातो रेसा, कुछ भी कर लें याद, आपको जैसे भी रहे याद, आप एकदम वैसे कर लें याद। मतलब अरे यार शांत रहो शांत रहो, दम मारो दम, दमित्री मारिया करके आप याद कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे देखें तीसरा क्षेत्र।
भौतिकी में अब आपका जो इसमें आगे हैं तीन आदमी। ओके, तो इसमें थोड़ा याद करने में रहेगा, थोड़ा एक दो बार देखिएगा या फिर जो मतलब स्क्रीनशॉट रख लीजिए, देखते रहिएगा तो एकदम जो आसानी से याद हो जाएगा। दो तीन दिन आप जो है लगातार देखते रहिए या फिर जो बीच बीच में करके कन्फर्म हो जाएगा याद, कुछ भारी नहीं है, है एकदम जो आसानी है, बस थोड़ा तो स्टार्टिंग में लगेगा। ओके, चलिए अब इसमें देख लीजिए तीन आदमी कौन कौन है भौतिकी में, फिजिक्स में। सियुकोरो मनाबे, क्लाउस जो है हासेलमन और गियोगिरियो पारिसी। ओके, ये सियुकोरो मनाबे कहाँ के हैं? जापान के हैं। क्लाउस कहाँ के हैं? जर्मनी के हैं। और पारिसी कहाँ के हैं? इटली के हैं। राहुल गांधी के नानी गांव के। कौन? पारिसी को मिला है फिजिक्स में। ओके, हाँ, तो आप इसको मतलब जो है ऐसे भी रख सकते हैं, मनाबे हासिलमन पारिसी। ओके, मनाबे हासिलमन पारिसी भौतिकी में। ओके, आपको जो तरीका है वैसे आप कर सकते हैं याद। ओके, तो पूछेगा भौतिकी में कितने आदमी को? तीन आदमी को। आपको छांटने के लिए देगा कि इनमें से किनको नहीं मिला है, तीन नाम दे देगा ये, और एक आपका जो है अदर नाम दे देगा। आपको नहीं ये जब तक रहेगा याद तो आप चौथा तो अंदाज ही लगाइएगा, तो अंदाज में तो गलत होने का भी चांस रहता ही है, लेकिन आप ये तीनों नाम किसी तरह करके आप अपने दिमाग में कर लीजिएगा सेट, तो आपका ये जो जो नंबर है कंफर्म हो जाएगा। ओके, चलिए अब देखें आगे चौथा क्षेत्र रसायन। रसायन में भी मिले हैं दो आदमी को, तो दो आदमी को तो वो तो आसान है, फिजिक्स में भी मिले हैं तीन आदमी को। ओके, चलिए रसायन में मिले हैं दो आदमी को, किनको किनको? बेंजामिन लिस्ट जर्मनी के हैं और डेविड मैकमिलन स्कॉटलैंड के हैं। ओके, बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन। अब अब जो आती है ऐसे भी याद रख सकते हैं, लिस्ट मिलन, लिस्ट मिलन है ना, रसायन का लिस्ट। ओके, आप इसको याद कर लीजिए एकदम अच्छा से।
कितने आदमी को मिला है? दो आदमी को। ये आदमी भी आता है कि जो है रसायन शास्त्र में कितने आदमी को नोबेल मिला है, एक, दो, तीन, इनमें से कोई नहीं, हाँ फिर और कुछ दे देगा डाटा। ओके, आइए आगे देखें। पांचवा जो क्षेत्र है वो आपका चिकित्सा। चिकित्सा में जो है नोबेल कितने आदमी को मिले हैं इस बार? दो आदमी को। ये कौन कौन है? डेविड जूलियस और अर्देम पटापोटियन। ओके, अर्दम पटापोटियन। ओके, तो आपको इसका हो गया, चिकित्सा का हो गया दो आदमी, और ये जो है दोनों कहाँ के हैं? अमेरिका के हैं। मैं ये मेडिसिन में जो मिला है, चिकित्सा में जो मिला है, दोनों कहाँ के हैं? अमेरिका के हैं, डेविड और अर्दम। ओके, चलिए आगे देखें छठा क्षेत्र और लास्ट क्षेत्र। ओके, छठा क्षेत्र और लास्ट क्षेत्र अर्थशास्त्र, इकोनॉमिक्स में, इसमें भी मिले हैं तीन आदमी को, फिजिक्स में भी मिले थे तीन आदमी को। ओके, ये फिजिक्स भी तीन, इकोनॉमिक्स भी तीन। ओके, तो आदमी तो नंबर ऑफ पर्सन तो याद ही एकदम लीजिए, मतलब कन्फर्म करके तीन आदमी की दो आदमी आकि एक आदमी। ओके, और उनका जो है नाम आप जो है अपने अनुसार, ओके, जो आती है स्टार्टिंग का कुछ, लास्ट का कुछ, ऐ-, ऐसे ऐसे, ऐ-, मतलब ऐसे ऐसे करके, और फिर जो आती है उसके बाद कि किस देश के हैं वो भी। ओके, तो आइए जो है मतलब इकोनॉमिक्स में कौन कौन है? Joshua Angrist, David Card, Guido Imbens. Okay, तो इस सबका नाम एक तरह से इकोनॉमिक्स मतलब पैसा से रिलेटेड आप इ-, इ-, इसका जो है नाम लीजिएगा कर, डेबिट कार्ड, जुआ, बैलेंस। ओके, मतलब ऐसे करके आप एक तरह से बना लीजिए। जोशुआ मतलब जुआ, ये डेबिट कार्ड पैसा वाला, ये जो है लम बैलेंस मतलब कम बैलेंस, कुछ करके आप अपना ये सब क्या है प-, ये मतलब आप एक तरह जो, जो है अपना मतलब दिमाग में सेट कर लीजिएगा, ये सब पैसा से रिलेटेड है। जोशुआ मतलब जुआ, जो है जुआ में अति हार गया तो एंग्री हो गया। ओके, डेबिट कार्ड तो हो ही गया पैसा से। ये लम लेंस है, लम बेंस है, तो इसको आप मतलब ये बलाई से बना लीजिए कि कम बैलेंस है। ओके, मतलब ऐसे करके आप अपना याद कर लीजिए। ये जोशुआ कहाँ के हैं, जुआ ये जो है इजराइल के हैं, लेकिन अब अभी जो है कहाँ रह रहे हैं, अमेरिकी में है, लेकिन मूल निवासी कहाँ के हैं, इजराइल के हैं। और ये तीनों का तीनों अमेरिका में ही रह रहा है। ओके, ये तीनों का तीनों जो है अमेरिका में ही है। और ये, ये जुआ जो है इजराइल का है, डेबिट कार्ड कनाडा का है, और कम बैलेंस कहाँ का है, नीदरलैंड का है। ओके, तो ये था छः क्षेत्र था। ओके, तो आप जो है आप अपने तरीका से कर लें याद, आपको एग्ज़ाम में ये नंबर जो है एक तरह से बोनस हो जाएगा। ये क्योंकि अधिकतर इसको याद नहीं करते हैं, छोड़ते हैं, ये सोचते हैं कि अरे तीन नाम है, देश का नाम है, कौन याद करेगा ये वो, मतलब कन्फ्यूजन होगा। तो इसी में आपका ये जो है मतलब नंबर एक तो मतलब चला गया और कन्फर्म है, याद जिनको है वो तो मार दिए, और जो अंदाज़ा लगाए यदि लक सही है तो सही भी हो जाएगा, नहीं तो नहीं भी होगा। और ये जो है मतलब एक नंबर जो है एग्ज़ाम के लिए, जॉब के लिए इतना इम्पोर्टेंट है। आपको जब फाइनल सिलेक्शन जब मतलब आधा नंबर जीरो पॉइंट एक, जीरो पॉइंट दो से जब रहता है ना, जॉब जब मतलब नहीं लगती है, उसके बाद पता चलता है कि एक नंबर है क्या चीज़। ओके, एक नंबर तो बहुत बड़ी चीज़ हो गया, जीरो पॉइंट एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, तो इसके आगे तो ये मतलब एक नंबर का तो बहुत वैल्यू है। ओके, तो इसलिए आप लोग कुछ भी चीज़ याद करें तो एकदम अच्छा से लेकर याद, उसमें कोई कन्फ्यूजन ना रहे कि एग्ज़ाम में आपको अफसोस होकर यार देखे भी थे अच्छा से याद नहीं किए, अच्छा से याद लेते कर तो अभी लेगा एग्ज़ाम, अभी जो है Railway का एग्ज़ाम जाएगा हो तो फिर आप जो है चार साल तक इंतज़ार करिएगा। किसी भी चीज़ का एग्ज़ाम आप आते अभी दें तो फिर जो है तीन चार साल तक इंतज़ार। इसीलिए अच्छा से दें, तैयारी करके दें, जो आपको अफसोस ना हो कि अरे यार हम याद नहीं किए। ओके, तो दोस्तों अच्छा लगा होगा वीडियो तो लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें, और आप मेरे हर एक वीडियो को देखें, आपको एग्ज़ाम में बहुत ही हेल्पफुल होगा। जो है मतलब एग्ज़ाम से रिलेटेड ही जो एग्ज़ाम में आता है उसी टॉपिक पे वीडियो बनाते हैं हम। और आपको जो है किस टॉपिक पे चाहिए वीडियो, आप वो भी जो है कमेंट करके बताइए, कोशिश करेंगे लाने का और अच्छा से अच्छा उसको बना के लाने का जो आपको समझ में आए और एग्ज़ाम में हेल्पफुल हो। तो मिलते हैं एक फिर से जो है मतलब अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।